तो गैस जैसे कि मैंने आप लोग को exercise 1 दी थी और उसका question यह था कि आप लोग को बनानी थी एक dictionary और क्या होगा कि user से input लिया जाएगा और उस dictionary में से जो input है वो लेकर जो है output कर दिया जाएगा जो भी इस dictionary में मौझूद वर्ड है उनमें से कर एक को type किया जाए तो उसका output दे तो इसका solution है काफी लोगों ने किया लेकिन सबसे पहले इसको solve किया था मयूक सेन ने तो मयूक सेन ने जो program बनाया है मैं उस copy करके आप लोगों को दिखाता हूं मैं इसको control c से copy कर लूँगा और इसको यहाँ पर नीचे जो है पेस्ट कर दूँगा और इसको मैं run करके देखता हूं और यह P capital हो गया वो YouTube के comment के वाज़े से हुआ है मुझे पता ह Error नहीं sorry date of words जो है उनकी आ गई है शायद यह date of words थी है मुझे नहीं पता क्या है लेकिन जो भी है यहाँ पर आ गई है अगर मैं आप पर pin करूंगा इसको मैं मान लो यह PIN लिखूंगा तो PIN नी मुझे capital P लिखना पड़ेगा और enter बार हूंगा oops मेरी गलती थी मेरी गलत मैं आप लोग के programs को लेकर जो है आप लोग को feedback देने के लिए आया हूं अब जो Mayuk ने program बनाया उसको आप लोग क्या किया उसने सबसे पहले एक dictionary बनाई उसके बाद उसने name variable में as a string store कर लिया जो भी user type कर रहा है उसके बाद उसने क्या किया इस dictionary में मैंने आपको बोला था पहले कि आपको assume करना है कि जो भी enter होड़ा वो dictionary में मौझूद है यूग अगर नहीं होगा तो obviously throw करेगा error लेकिन मैंने अभी के लिए आपको बोला था आप ignore कर दें उस चीज को error को handle ना करें अब यहाँ पर जैसे डी नेम इस dictionary में look up हो गया और look up करके print हो गया इस print statement की मानलो मैंने टाइप के इनकी डिशनरी में कुछ मौझूद ही नहीं है तो थोड़ा सा जीब है मानलो मैंने डी लिखा type value मानलो फिर से डी लिख दिया तो तो यह नोंने गलबल कर दिया तो और अब के लिए output मेरा यह है मैं उनको suggestion देना चाता हूं कि भाई आप dictionary सबसे पह आपको ऐसे type नहीं करानी है value already आपके dictionary में है उसके बाद आपने जो किया dictionary keys equal to value यह नहीं करना यह दो line आपने जो किये है वो गलत है आप लोग क्या करना है dictionary में मानलो मैं डाल देता हूं कोई attention की बात नहीं भाई आप अराम से practice करो जरूर अप भी अगली बार जो अगला challenge होगा उसमें सही program आप ही बनाओगे सबसे पहले इसके बाद सुनील सैनी ने जो code बनाया उसको मैं blindly copy करके पहले paste करता हूं उसके बाद हम लोग बात करेंगे तो सुनील सैनी मुझे अच्छे से काम कर रहा है ऐसी बात नहीं है और इन्होंने ifls क्यों लगाया मुझे समझ में नहीं आ रहा है जबकि मैंने बोला था पहले ही कि आपको assume करना है कि जो भी input किया जो कि डिशनरी में नहीं है मानलो मैं इसमें Harry डाल दूँ तब invalid input try again बोलना चलो ठीक है यार यह इसको देखने के बाद आप जरूर से जो है अपने प्रोग्राम को सही बना पाएंगे मैं आशा करता हूं कि मेरा input आपको पसंद आएगा अगला comment है मजमिल पठान का मजमिल पठान अब मैं आपको एक input सबसे पहले ही दूँगा कि आप जब भी solution post कर रहे हो तो जैसे यह को ने लिखा है भाई is dictionary is similar to json जोने question पूछा है तो आप इसको comment out कर सकते हैं आप यहां पर comment लगा दीजा था कि मैं इसको paste करके अगर डालू अपने program में तो मुझे error ना मिले तो अभी क्या होगा कि आपने जो manually type किया है वो मुझे अभी देखो यहां पर मैं enter the following to no more मैं सम तो ऐसे prompt दिखाता है तो यह आपने बहुत अच्छी चीज है दिखाई यह मैंने नहीं बताई थी अपनी वीडियो में लेकिन अभी मैं इस वीडियो के माध्यम से सबको बता रहा हूं कि ऐसा भी किया जा सकता है तो अभी लेकिन इस वीडियो के लिए आप इसको भी अग प्रिंट हो के आगया बहुत बढ़िया भाई भाई चैनल क्या लिखाई इफ यू वांट तो नो देन गो टू कोडविध हरी भाई चैनल क्या बात है थैंक यू सो मच अब यहां पर क्या है कि मैं अगला कॉमेंट पड़ता हूं अगला कॉमेंट किसका है देखते हैं यह म अब लोग कर रहे हो बहुत मजा आ रहा है मुझे भी बनाने में वीडियो और अभी क्या करते हैं आप इन्होंने देखो if else का यूज कर दिया दिपक भाई आपको if else को यूज नहीं करना था नहीं करना था वाइल वन आपने लगा दिया लूपिंग यूज कर दिया आपने दिपक दिपक इस टुडेट अंटर योगी चलो आपने अच्छी चीज बनाई यह आपने जो ए रिपीटिट बना दिया आप मैं इसको एक्षट कैसे करूं तो यहां पर इन्होंने किया इफ की इक्वेस टो डी तो यह इन्होंने जो बनाया है वो थोड़ा सा उल्जा हु ऐसे तो इस एफल्स भी यूज ने करना था आप ऐपको व चीज यूज़ करनी थी जो कि मैंने ओलेडी विडियो में नहीं बताईए है आपको सिर्फ वा चीज़ यूज़ करनी थी जो कि आल्लेडी हमने यहां तक डिसकस कर लिया लेकिन तब भी मैं आपका नाम इस मुझे लगा यहां कुछ और होगा लेकिन यह तो वही कॉमेंट है कोई बात नहीं आर कोई बात नहीं आपने effort मारा है यार दिख रहा है word मुझे word ठीक है मालो C++ आपका code बढ़िया है भाई आपको पहले से कुछ concepts मालू है बहुत अच्छी बात है आपने follow यूज किया आपने try accept यूज किया यह सब मैं बताने वाला हूं आने वाले वीडियो में तो इसलिए अभी मैं इसको discuss नहीं करूंगा लेकिन भाई निकल राज पांडे thank you so much भाई thank you so much यह code submit करने के लिए participate करने के लिए और मैं कोशिश करूंगा कि आने वाले टाइम में इनाम भी रखूंग का तो यह कि कोई जादा बड़ा इनाम मैं दे नहीं पाँगा लेकिन को छोटा मोटा दूंगा तो आपको भी अच्छा लगेगा और मुझे भी दियार बहुत अच्छा लगेगा कि आप लोग comment मार रहे हो और जो पहले मारेगा उसको मैं कुछ इनाम दूँ अगली वीडि सबसे पहले आपने आपने यह काम बहुत अच्छा किया है मानलो कि मैं किसी और उसमें डाल दूँ जो भी आपने डाला है उसके बाद भी आजाएगा बहुत बड़ी आयर किसका था comment यह देखते हैं राइट लिगर किसको रण करता हूँ और देखता हूँ इन्होंने भी विलकुल वैसा ही code बनाया है और बहुत बड़िया बनाया है और चल रहा है तैंक यू सो मच नीरज दिम्री भाई और इस्लामिक कॉल भाई अपना नाम मुझे जरूर बताना और मैं आपका नाम लूँगा मुझे नाम लेना जादा पसंद है चैनल का नाम लेना नहीं आपना मुझे हैरी बोलेंगे तो अच्छा नहीं लगेगा तो नाम आप और लिख दूँगा यहां पर humanity, understanding and kindness towards other people इसके बाद मैं अगर यहां पर लिख देता हूँ, list in python, list in python, तो यहां पर देखो, यह आ गया, बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, इस्लामिक कॉल भाई बहुत बढ़िया, मजा आ गया, इनका भी semester चल और सीखने में मदा आ रहा है ना, बस that's enough, अब मैं इसको run करूँगा, run क्यों किया मैंने आ पेस्ट करना था पहले, sorry, और यहां पर एक extra character आ जा रहा है, जीब सा बढ़िया, run करता हूँ, लिखता हूँ, versatile, able to adapt, good, domestic लिखूँगा इसके बाद, relating to running of a home or to family relations, great, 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 हमाद शिगरी भाई, बहुत बढ़िया, thank you so much, अब इसको run करूँगा मैं, copy करके, इनके code को, आनंद राय भाई के, code को तो आनंद भाई, आपके code को मैंने paste किया, और right-click करके, मैं run पे click करूँगा, entire word में मैं डालूँगा, hooliganism, और यहांपर violent आ गया, बहुत बढ़िया एक आनंद भाई हमारे मुन्ना भाई MBBS में भी थे, तो काफी मुझे वहाँ की याद आ जाती है, इसके बाद अगला जो comment है, अंकित त्रिवेदी का, अर्थिवारी भाई ने बोला है कि, वो मेरा एक पुराना चैनल देखते थे, और good luck देने मुझे इस चैनल के लिए, thank you अर्थिवारी भाई, thank you so much भाई, अर्थिवारी, अब इसके बाद मैं अंकित त्रिवेदी के comment को आपर copy करके run करूंगा, और यह जो है, अब हम निप्ता देंगे इसके बाद, तो यहाँ पर क्या आएगी बहुत सारे comment हो गए, लेकिन मैंने सब का नाम लिया, अभी तक ज enter the word की जगह, लिख सकते है, enter the word out of जो भी है आपके, लेकिन ठीक है, anyways, good, good, कोई वो नहीं है, जितने भी लोगों ने participate किया, thank you so much, अगले contest में आप लोग पार्टिस्पेट ज़रू करना हो, अगले वीडियो में भी मैं ऐसे announce करूंगा, जितने लोग भी comment करेंगे, इस contest के मैंने 2-3 दिन दिये है, लेकिन आने वाले context के लिए मैं कितना time दूँ मुझे नहीं मालूम, तो आप जल्दी से जल्दी comment करना solve करें, ताकि आपका नाम में ले पाओ, मुझे बहुत अच्छा लगता है, मैं सब का नाम लेता हूं, तो अभी के इस वीडियो में इतने है, आप लोग ने प्लेलिस्ट को access नहीं किया है, इस वीडियो की, तो यहाँ पर देखो, फुल पाजने डिटोल फॉर एपसलूट बिगनर्स, यह प्लेलिस्ट है, इसको आप लोग क्लिक करके खोल लीजे, और इसको क्लिक करके खोलेंगे, तो आपको वो सारे वीडियो मिल यहाँ से सारे वीडियो को देखें, अभी तक आप लोग ने जितना लवन सपोर्ट दिगा है, थैंक यू सो मुझ इंक इस वीडियो, अगले कॉंटेस्ट में मिलते हैं, सबसे पहले इंसान आप ही बनना कॉमेंट करने वाले, और यहाँ से यू नेक्स टाइम. स्पस्ट्ज़ पास, बपुले कीू ख biri क attempt कारें, सबस्phone को